आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूं चिकन मसाला गिरेवी की रेसिपी इसको बनाना बहुत ही आसान होता है ये खाने में भी बहुत लाजवाब लगता है आप एक बार ये चिकन जरूर ट्राइ करें ये बहुत जल्दी बनके तयार हो जाता है कोई मेहमान आ तो आप जट पट इसको बना के तयार कर सकते हैं चले हम बनाना सुझू करते हैं यहां मैंने एक किलो गोस लेकर इसको अच्छे से धो के इस टेनर में रख दिया था उसका पानी अच्छे से निकल गया है इसको मैंने एक गंबले में रख दिया है इसमें हम लोग दो चमच भर के अध्र आधा चमच हल्दी पाउडर आड़ किया है और एक चमच मैंने जीरा पाउडर आड़ किया है यहां मैंने आधा चमच काली मिर्च पाउडर आड़ कर दिया है यहां मैंने एक चमच भर के नमक आड़ कर दिया है नमक आप अपने जायके के हिसाब से डाल सकते हैं यहां मैंने 1500 ग्राम दही ली है उसको भी मैंने इसमें एड़ कर दिया है इसको हम लोग अच्छे से मिक्स कर देंगे इसको अच्छे से मिला के 15-20 मिनिट के लिए मेरिनेट करके रख देंगे हम लोग इसको इसको फ्रीज में नहीं रखना जो देर तक रखेंगे तब फ्रीज में रखेंगे ने तो 15-20 मिनिट के लिए हम लोग इसको ऐसी ही रख देंगे चलिए देखिए मैंने कड़ाही फ्लेम पर रख दिया है उसमें मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया है यह मैंने 10-15 बदाम 10-15 काजू और थोड़ा सा गड़ी ले लिया है उसको हम लो इसमें तेल में डाल के उसको फ्राई करेंगे तेल हमारा गरम हो गया है सबसे परले हम लोग बदाम हैट कर देंगे उसको थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेंगे 15-20 सेकंड के लिए फ्राई करेंगे इसको अब हम लोग इसमें काजू डाल देंगे काजू हमारा थोड़ा सा फ्राई हो गया अब गड़ी डाल देंगे गड़ी को तिनचार मिनिट के लिए फ्राई कर लेंगे अरे तिनचार सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे सारी यहां मैंने खर्बूजे के बीज ले लिया है अब उसको भी हम लोग डाल के दो तिन सेकंड के लिए चला लेंगे बहुत जल्दी यह सब बन जाता है अब हम लोग इसको निकाल लेंगे ज़दा देर तक फ्राई नहीं करना है ने तो खर्बूजे के बीज जल जाएंगे अब हम लोग इसको निकालके इसका बारिक पेश्ट बना लेंगे मिक्सर जार में डालके जो मिक्सर नहीं है तो आप सिल्वट्टे पर भी इसको बना पिस सकते हैं देखिया मैंने अच्छे से सारे ड्राइफ रूट निकाल लिया मैंने सारे ड्राइफ प्राइब करके रख लिए इसका पेश्ट हम लोग बना लेंगे अब हम कड़ाई में और तेल एट करेंगे यहां मैंने सर्सो के तेल एट कर दिया है इसमें आप जिस तेल में मनाना चाहें उस तेल में बना सकते हैं तेल गरम होने के लिए मैंने छोड़ दिया है यहां मैंने पांच मीडियम से इसके प्याज ले लिये थे उसको बारी कट लिया है अब हमारा तेल गरम हो गया है प्याज को हम लोग इसमें डाल देंगे प्याज को हम लोग गोल्डन ब्राउन होने तक इसको फ्राई करेंगे प्याज को हम लोग अच्छे से फ्राई कर लेंगे देखें प्याज हमारा गोल्डन ब्राउन हो गया है अब हम लोग प्याज को निकाल लेंगे प्राई हो गया है कि हम लोगे कुछ खड़े मसाले आट करेंगे यहां मैंने चार लॉंग लेली है दो टुपड़ा दलचिनी का दो तेज़ पत्ता आधा चमज काली मिर्च तीन छोटी एलाइची एक बड़ी एलाइची मैंने लेली है कि लोगे इसने तेज़ पत्ता डालेंगे उसके बाद सारे मसाले हम लोगे आड़ करेंगे ऑब हम लोगे इसमें अपना मेरीनेट किया हुँआ चिकन आड़ करेंगे देखिए अच्छे से हम लोग मेरिनेट करेंगे आराम आराम से डालिए तेल छटक सकता है अब हम लोग इसको इसी पानी में अच्छे से बना लेंगे ग्रमला को थोड़ा सा हम लोग धो के उसमें से थोड़ा सा पानी इसमें आट करेंगे अब हम लोग इसी में भूनते हुए इसको बनाएंगे यहां हम लोग को फ्लेम को फुल रखना है मैंने थोड़ी देर के लिए इसको ढख दिया था अब हम लोग इसको ढखेंगे नहीं इसको अच्छे से बनाएंगे यहां मैंने प्याज को मिक्सर में डालके दरदरा पीस लिया है पानी नहीं डाला है ऐसे ही पीसा है उसको भी हम लोग इसमें आड़ कर देंगे और हम लोग चिकन को अच्छे से भून लेंगे यह चिकन बहुत जल्दी बनके तैयार हो जाता है और बहुत टेस्टी भी लगता है मैंने इस है पाच हरी मिर्ची रेली है उसको बीच में से फार के इसमें आइट कर दिया है मिर्ची का फ्लेवर इसमें बहुत बढ़िया निकलके आता है हम लोग अच्छे से भून लेंगे हमएगे चिकन हमारा अच्छे से भूना गया है कि इसको और थोड़ी देर के लिए भूनेंगे यहां हम हमने जो काजू बदम का पेश्ट लिया था उसको हम लो इसमें एड़ कर देंगे हम लो अच्छे से मिक्सर जार को दो के इसमें डाल देंगे इसमें काजू बदम गड़ी बहुत टेश्टी लगता है आप जरूर एड़ किजिएगा जब हो तो एड़ करिएगा ना हो तो कोई बात नहीं है ऐसे भी बहुत टेश्टी बनता है और अब लोग इसको अच्छे से भून लेंगे यह में गरम मसाला अधा चमचाइट कर दिया है देखे हमारा चिकल भूना गया है और आम लोग इसमें पानी डाल देंगे जितना गिरेवी आपको रखना है उतना पानी डाल दिजिए यहां मैंने आथा गिला सभी पानी एड़ किया है अब हम लोग इसको ढख देंगे अब हम लोग मीडियम फ्लेम पर दस मिनट के लिए बना लेंगे देखे हमारा चिकल कितना बढ़िया बनके तयार हुआ है अगर आपको मेरी चिकन की रेसिपी पसंदा रही है तो मेरे चैनल को लाइक करें, सेयर करें, सब्सक्राइब करें बेल आइकन को दबाना बिलकुल ना भूलें देखे मैं आपको सरु करके दिखाती हूँ कितना बढ़िया चिकन हमारा बनके तयार हुआ है आप एक बार मेरे तरीके से चिकन जरूर ट्राइ करें और कमेंट सेक्शन में बताएं कि कैसा बना है अल्ला हाफीज